दोस्तों देखो, सच सच बताना कि दोस्तों आपको दोस्तों पता है क्या कि दोस्तों जब कोई भी शादीशुदा औरत, मतलब दोस्तों जब कोई भी भाभी, जब कोई भी आंटी अपने हस्बैंड को धोखा देकर बाहर दोस्तों किसी भी पुरुष के साथ प्रेम संबंध बनाने की सोचती है, तो दोस्तों ऐसा दोस्तों सोचने के बाद ना वो दोस्तों उस दोस्तों पराये पुरुष के साथ मतलब दोस्तों संबंध बनाने से पहले वो दोस्तों उस पुरुष के अंदर ना कौन सी कौन सी चीज़ों को वो दोस्तों देखती है। अगर दोस्तों आपको नहीं ना पता तो दोस्तों बिल्कुल भी मत घबराना, क्योंकि दोस्तों आज ना इस दोस्तों वीडियो के अंदर मैं दोस्तों आपको बताने वाला हूँ कि दोस्तों शादीशुदा औरत या फिर दोस्तों बड़ी उम्र की भाभी जब दोस्तों अपने हस्बैंड को धोखा देकर किसी बाहरी पुरुष के साथ प्रेम संबंध बनाने का विचार करती है ना, तो वो मतलब वो औरत ना उस दोस्तों पराये पुरुष के अंदर कौन सी कौन सी चीज़ों को वो दोस्तों देखती है, इसके बारे में ना दोस्तों आज मैं आपको डिटेल में दोस्तों सब कुछ बताने वाला हूँ। तो दोस्तों आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है और दोस्तों हर एक पुरुष को आज का जो वीडियो है ना वो दोस्तों ज़रूर ज़रूर वो दोस्तों देखना चाहिए, क्योंकि दोस्तों आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों बिना कुछ टाइम पास करे सीधी बात नो बकवास, चलो शुरू करते हैं आज के इस धमाकेदार वीडियो को। दोस्तों देखो, सबसे पहले जो दोस्तों फर्स्ट नंबर की जो दोस्तों चीज़ है, जो कि दोस्तों औरत बड़े दोस्तों गौर से उस दोस्तों बंदे के अंदर देखती है, तो दोस्तों वो दोस्तों चीज़ कौन सी है कि दोस्तों वो औरत ना दोस्तों बड़े गौर से देखती है कि इस बंदे की पर्सनैलिटी मेरे बंदे से अच्छी है क्या। क्या बोला मैंने? इस बंदे की पर्सनैलिटी मेरे बंदे से, मतलब जो मेरा हस्बैंड है ना, तो उसके पर्सनैलिटी के आगे इसकी पर्सनैलिटी कितनी अच्छी है। मतलब दोस्तों अगर मैं आपको ना सीधे सीधे ही अगर मैं बताने जाऊं तो दोस्तों इसका मतलब ऐसा दोस्तों होता है कि दोस्तों औरत ना अपने मन के अंदर ऐसा दोस्तों विचार करती है कि अगर मुझे ना किसी बाहरी पुरुष के साथ अगर मतलब प्रेम संबंध बनाने ही है तो वो बंदा ना एटलीस्ट जो मेरा हस्बैंड है ना उससे तो कम से कम अच्छा दिखने में होना मांगता है। मतलब अगर जो मेरा हस्बैंड है ना वो अगर शक्ति कपूर होगा तो वो बंदा ना सलमान खान या फिर शाहरुख खान वह बंदा होना मांगता है। क्योंकि दोस्तों औरतों को ऐसा ही लगता है कि अगर मुझे बाहर जाकर किसी मतलब पुरुष को पकड़ना ही है तो वो मतलब वो पुरुष ना कम से कम जो मेरा हस्बैंड है उससे तो मतलब दिखने में अच्छा मांगता है। तो ही दोस्तों औरत ना उस बंदे के साथ प्रेम संबंध बनाने का विचार दोस्तों करती है। अन्यथा दोस्तों अगर वह बंदा ना उसके हस्बैंड से बेकार दिखता होगा तो वो मतलब औरत ना उस बंदे का विचार करना पूरा का पूरा दोस्तों छोड़ देती है। तो दोस्तों अभी उसके बाद जो दोस्तों दूसरे प्रकार की चीज़ है, तो दोस्तों दूसरे प्रकार की चीज़ कौन सी है दोस्तों कि दोस्तों औरत ना दोस्तों बड़े गौर से देखती है कि मतलब जिस बंदे के साथ ना मतलब मैं प्रेम संबंध बनाने का विचार कर रही हूँ तो वो बंदा ना मतलब जो मेरी ज़रूरतें हैं, जो मेरे सपने हैं, जो मेरी इच्छाएं हैं, जो कि मेरा हस्बैंड बिल्कुल भी पूरा नहीं करता और उसी की वजह से मतलब मतलब जो मेरा हस्बैंड है ना उसको मैं धोखा देने जा रही हूँ, तो मतलब वह इच्छाओं को, उन सपनों को, उन ज़रूरतों को मतलब यह जो बंदा है ना जिसके साथ मैं लफड़ा करने जा रही हूँ तो वो बंदा मतलब उन इच्छाओं को पूरा कर सकता है क्या। मतलब अगर उसको लगा ना कि मतलब यह जो बंदा है ना तो यह बंदा जो मेरी इच्छा है, जो मेरी ज़रूरत है, जो मेरे सपने हैं, जिस मतलब जिसके कारण मतलब मैं मेरे हस्बैंड को धोखा दे रही हूँ, तो मतलब यह बंदा उसको पूरा कर सकता है क्या। अगर उसको लगा कि मतलब यह बंदा उसको पूरा नहीं कर सकता तो वो औरत ना दोस्तों उस बंदे का विचार करना पूरा का पूरा दोस्तों छोड़ देती है, क्योंकि दोस्तों ऐसा ही होता है दोस्तों। अभी दोस्तों उसके बाद जो दोस्तों तीसरे नंबर की दोस्तों जो चीज़ है, तो दोस्तों तीसरे नंबर की चीज़ कौन सी है दोस्तों कि दोस्तों मतलब वो औरत ना दोस्तों बड़े गौर से देखती है कि मतलब यह जो बंदा है ना जिसके साथ मैं प्रेम संबंध बनाने का विचार कर रही हूँ तो यह बंदा ना विश्वास रखने लायक है क्या। क्या बोला मैंने, यह बंदा ना विश्वास रखने लायक है क्या। मतलब दोस्तों औरतों को ना ऐसा दोस्तों डर होता है कि आगे जाकर इसने अगर मुझे कोई ना कोई धमकी दी तो मतलब अगर तुमने मुझे इतने इतने पैसे नहीं दिए तो मतलब तुम जो कर रही हो ना बाहर, मतलब तुम जो गुलछर्रे उड़ा रही हो तो मतलब वह सब कुछ ना तुम्हारे हस्बैंड को अभी के अभी मतलब जाकर बता दूंगा। ऐसा दोस्तों औरतों को ना दोस्तों ब्लैकमेलिंग का डर होता है। तो दोस्तों औरत दोस्तों बड़े गौर से देखती है कि मतलब जिस बंदे के साथ ना मतलब मैं प्रेम संबंध बनाने का विचार कर रही हूँ तो मतलब उस बंदे के ऊपर ना विश्वास रखा जा सकता है क्या, मतलब यह बंदा ना विश्वास रखने के लायक है क्या। और दोस्तों अगर उसको लगा ना कि हाँ मतलब मतलब यह जो बंदा है ना तो यह बंदा अच्छा है और इसके ऊपर ना विश्वास रखा जा सकता है, तो ही दोस्तों वो औरत ना दोस्तों आगे बढ़ती है दोस्तों। अन्यथा दोस्तों वो औरत ना दोस्तों उस बंदे का विचार करना पूरा का पूरा दोस्तों छोड़ देती है। तो दोस्तों I hope जो मैंने आपको बताया वो दोस्तों आपको समझ में आया होगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। खुश रहो, हैप्पी रहो, खुद का ख्याल रखो। Love you so much all of you.